इस वीडियो में हम class 7 Sanskrit Divyam के Chapter 9 काकस्य चातुर्यम के अभ्यास को देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर विकल्पों से चुनिए। तो पहला वाला है, वृक्षस्य अधः कः वसति स्म? पेड़ के नीचे कौन रहता था? तो इसका आंसर है क वाला सांप, यानी कि सर्पः। सेकंड वाला है, कौवा और उसकी पत्नी किससे बाहर जाते हैं? तो इसका आंसर है ख वाला नीड़ात, यानी कि घोंसले से। थर्ड वाला है, कौवा और उसकी पत्नी किसके साथ रहते थे? तो इसका आंसर है ग वाला शावकेह, यानी बच्चों के साथ। फोर्थ वाला है, राजा कहाँ नहाने के लिए आया? तो इसका आंसर है ख वाला नदी, यानी कि नद्याम। फिफ्थ वाला है, कौवे ने सोने का हार कहाँ फेंका? तो इसका आंसर है क वाला बिले, यानी कि बिल में। क्वेश्चन नंबर 2 है, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर पूर्ण वाक्य में दीजिए। तो पहला वाला है, किससे कठिन कार्य संभव होता है? तो इसका आंसर है बुद्धि चातुर्येण कठिनात् कठिनमपि कार्य संभवं भवति। बुद्धि की चतुरता से कठिन से कठिन कार्य भी संभव होता है। सेकंड वाला है, कौवे और उसकी पत्नी क्यों दुखी हुए? तो इसका आंसर है काक दंपति शावकान विना दुखितौ आस्ताम। कौवे और उसकी पत्नी बच्चों के बिना दुखी हो गए। थर्ड वाला है, कौवे की पत्नी ने क्या बोला? इसका आंसर है काकी अवदत् अलम शोकेन इदानीं सर्पस्य विनाशस्य उपायं चिन्तयावः। कौवे की पत्नी ने बोला, दुख मत करो, अब सांप के विनाश का उपाय सोचते हैं। फोर्थ वाला है, सैनिक सोने के हार के चारों तरफ क्यों खड़े हुए? तो इसका आंसर है सैनिकाः स्वर्णहारं परितः तं रक्षितुम् अतिष्ठन्। सैनिक सोने के हार के चारों तरफ उसकी रक्षा करने के लिए खड़े हुए। फिफ्थ वाला है, राजा ने क्या आदेश दिया? तो इसका आंसर है राजा सर्पस्य बिलम खंतुम आदिशत, यानी कि राजा ने सांप के बिल को खोदने का आदेश दिया। अब थर्ड वाला है, रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण कीजिए। तो पहला वाला है, कौवा और उसकी पत्नी बच्चों के साथ रहते थे। तो इसका हो जाएगा।
कैयः, यानी कि कौवा और उसकी पत्नी किसके साथ रहते थे। सेकंड वाला है पेड़ के नीचे एक सांप है, तो इसका हो जाएगा कस्य, यानी किसके नीचे एक सांप है। थर्ड वाला है सांप बच्चों को खाता था, तो इसका हो जाएगा कान, यानी कि सांप किसको खाता था। फोर्थ वाला है राजपुत्र ने बिल को खोदने का आदेश दिया, तो इसका है कह, यानी कि किसने बिल को खोदने का आदेश दिया। फिफ्थ वाला है सैनिकों ने सांप को मारा, तो इसका आंसर है कम, सैनिकों ने किसको मारा। फोर्थ वाला है मंजूषा से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। पहला वाला है त्वम डैश आगच्छसि, तो इसका है ग्रामात्। सेकंड वाला है मोहनः डैश भोजनम यच्छति, तो इसका हो जाएगा भिक्षुकाय, मोहन भिखारी के लिए भोजन देता है। थर्ड वाला है डैश फलानि पतंती, वृक्षात् फलानि पतंती, यानी कि पेड़ से फल गिरते हैं। फोर्थ वाला है जनकः डैश वस्त्राणि आनयति, तो इसका हो जाएगा पुत्राय, पिता पुत्र के लिए वस्त्र लाते हैं। फिफ्थ वाला है वयम डैश पश्यामः, तो इसका हो जाएगा नेत्राभ्याम, हम सब आंखों से देखते हैं। फिफ्थ वाला है कोष्टक में दिए गए शब्दों के साथ उचित विभक्ति लगाकर रिक्त स्थानों को भरिए। पहला वाला है अहम डैश भोजनम यच्छामि, तो इसका हो जाएगा याचकाय, मैं मांगने वाले के लिए खाना देता हूँ। सेकंड वाला है अध्यापकः डैश क्रुध्यति, तो इसका हो जाएगा छात्राय, अध्यापक छात्र के लिए गुस्सा होता है। थर्ड वाला है पिता डैश विना न गच्छति, तो इसका आंसर है पुत्रम, पिता पुत्र के बिना नहीं जाता है। फोर्थ वाला है कन्या डैश सह गच्छति, तो इसका हो जाएगा अम्बया, कन्या माता के साथ जाती है। फिफ्थ वाला है डैश परितः वृक्षाः सन्ति, तो इसका हो जाएगा भवनम, भवन के चारों ओर पेड़ हैं। अब सिक्स्थ वाला है अधोलिखित वाक्यों का संस्कृत भाषा में अनुवाद कीजिए। फर्स्ट वाला है विद्यालय के बाहर मंदिर है, विद्यालयात् बहिः देवालयः अस्ति। सेकंड वाला है बालक कुत्ते से डरता है, बालकः कुकुरात बिभेति। थर्ड वाला है आपस में विवाद मत करो, परस्परम विवादम मा कुरु। फोर्थ वाला है मैं पुस्तक के बिना कैसे पढ़ूंगा, अहम पुस्तकम बिना कथम पठिष्यामि। फिफ्थ वाला है पिता पुत्रियों को स्नेह करते हैं, तो इसका आंसर है जनकः पुत्रीषु स्नेहयति।